Hey guys welcome to cook and bake with Rashmi. So आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही इजी क्विक और मज़ेदार सी मटर गोभी की सब्ज़ी। जब भी आपको बहुत जल्दी हो या आपको क्विकली टिफ़िन रेडी करना हो तो ट्राई कीजिए ये सब्ज़ी। सो let's start. सो हमने यहाँ पे कढ़ाई गरम कर ली है। इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को हम थोड़ा गर्म होने देंगे पहले। इसमें 100 ग्राम फूल गोभी डाल लेंगे। ये मैंने मीडियम साइज़ कट कर ली है। इसे हम दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। सो चलिए अब दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम फूल गोभी को थोड़े साइड में कर लेंगे और इसमें वन टेबलस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डाल लेंगे। आप कोई भी गरम मसाला डाल सकते हैं इसमें। ये मेरा होममेड गरम मसाला है और इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हाफ टी स्पून जीरा पाउडर ऐड कर लेंगे और इसे अच्छी तरीके से फूल गोभी के साथ मिक्स कर लेंगे। एक से दो मिनट हो गए हैं अच्छे से मिक्स करके। अब हम इसमें 200 ग्राम मटर मिक्स कर लेंगे। ये मैंने फ्रेश मटर लिए हुए हैं, आप चाहिए तो फ्रोज़न मटर या फिर बॉइल्ड मटर भी डाल सकते हैं अगर आप बहुत जल्दी में हैं। अब आप इसमें two teaspoon red chilli powder add करेंगे। चिल्ली पाउडर आप आपके अकॉर्डिंग लेस और मोर स्पाइसी कर सकते हैं। इसे हम स्प्रेड करके डालेंगे और दो मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे स्टीम होने देंगे। इससे मिर्ची का कच्चापन नहीं आता। दो मिनट के बाद इसे मिक्स कर लेंगे। और अब यहाँ मैंने चार टमाटो बॉईल करके इसकी प्यूरी बना ली है। इसे हम सब्जी में ऐड कर लेंगे।
इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें according to taste salt add कर लेंगे और स्लो फ्लेम पे इसे 10 से 15 मिनट के लिए या जब तक हमारे मटर पक नहीं जाते तब तक इसे पका लेंगे। तो चलिए अब 10 मिनट हो चुके हैं और हमारे मटर और फूल गोभी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इस पॉइंट पे इसमें 100 ग्राम फ्रेश क्रीम डाल लेंगे। आप चाहिए तो घर की मलाई भी three to four tablespoon add कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनट के लिए हम स्लो फ्लेम पे इसे फिर से स्टीम होने देंगे, ताकि ये क्रीम जो है वो अच्छी तरीके से सब्ज़ी के साथ घुल मिल जाए। तो चलिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका लीड ओपन कर लेंगे। वाह, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और दिख भी लाजवाब रही है। सो चलिए अब इस पॉइंट पे हम हमारी गैस फ्लेम ऑफ करते हैं और इसे डिश आउट करते हैं। सो रेडी है हमारी बहुत ही क्विक इजी मटर फूल गोभी की सब्ज़ी। इसे आप ट्राई कीजिए रोटी, पराठा, नान या जिस जिस के साथ भी आप चाहिए। तो चलिए, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।